Hello D C fans, welcome back to my channel Dastan T V. जैसा कि आप जानते हैं, Matthew Vaughn हॉलीवुड के एक बहुत पॉपुलर डायरेक्टर हैं। कई सारी अवार्ड विनिंग मूवीज़ को ये डायरेक्ट कर चुके हैं। रिसेंटली इन्होंने एक इंटरव्यू दिया था और इन्होंने ये बताया कि डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स शुरू होने से पहले, यानी मैन ऑफ स्टील मूवी से पहले, इन्होंने एक ट्रियोलॉजी का आइडिया पिच किया था वार्नर ब्रदर्स को, एक सुपरमैन की ट्रिलॉजी, जिसे वार्नर ब्रदर्स ने रिजेक्ट कर दिया था। और इस ट्रिलॉजी पे भी उन्होंने थोड़ी सी रोशनी डाली। उन्होंने ये कहा कि ये ट्रिलॉजी की जो स्टोरी थी वो थोड़ी सी आउट ऑफ the box थी। यानी हम जानते हैं सुपरमैन की जो ओरिजिन्स है उसमें क्रिप्टॉन नष्ट हो जाता है, सुपरमैन को अर्थ पे भेज दिया जाता है। लेकिन जो ट्रियोलॉजी पिच की थी Matthew Vaughn ने वार्नर ब्रदर्स को, उसमें ट्रिलॉजी के फर्स्ट सेकंड पार्ट्स में क्रिप्टॉन नष्ट नहीं होता है, इवेंचुअली वो जाके डिस्ट्रॉय हो जाता है, लेकिन सुपरमैन क्रिप्टॉन पे ही बड़ा होता है। बाद में जब क्रिप्टॉन नष्ट होता है तो सुपरमैन जो बड़ा हो चुका है वो फिर अर्थ पे आता है। यानी कि आप सोच रहे हैं ना इसकी बहुत ज़्यादा आउट ऑफ the box वाला कॉन्सेप्ट था। तो ये ट्रिलॉजी उन्होंने पिच की थी वार्नर ब्रदर्स को, जिसमें लेक्स लुथर, जॉर्ड और ब्रेनियाक जैसे विलन्स होने वाले थे, लेकिन वार्नर ब्रदर्स ने इस स्क्रिप्ट को रिजेक्ट कर दिया था। अच्छा गाइस, सबसे पहले मैं एक बात बोलना चाहूँगा, हो सकता है कुछ लोगों को ये बात बुरी लग जाए। देखिए, मेरा हमेशा से मानना रहा है, और अगर आप मेरे चैनल के पुराने सब्सक्राइबर हैं तो हमेशा मैं ये बात बोलता हूँ कि कोई भी कॉमिक बुक कैरेक्टर है, अगर कोई डायरेक्टर कुछ नया ट्राई करना चाह रहा है तो इसमें कोई बुराई नहीं है, हमें डायरेक्टर के विजन का रिस्पेक्ट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल सुपरमैन कैरेक्टर की अगर हम बात करें तो क्रिस्टोफर रीव का सुपरमैन या ब्रेंडन राउत का सुपरमैन थोड़ा टोन के मामले में थोड़ा सा अलग है, कॉमिक बुक एक्यूरेट रखा गया है, लेकिन जैक स्नाइडर थोड़ा सा ग्राउंडेड और डार्क वर्जन लेके जा रहे थे सुपरमैन को, जो थोड़ा सा कहें तो out of the box thinking थी, लेकिन कुछ नया वो ट्राई कर रहे थे, तो हमें उसका रिस्पेक्ट करना चाहिए था। और मुझे पर्सनली पसंद आया था हेनरी कैविल का सुपरमैन। उसी तरह ये जो आइडिया Matthew Vaughn ने पिच किया था वार्नर ब्रदर्स को, हो सकता है बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा अलग लगे, कुछ ज़्यादा ही एल्सवर्ल्ड टाइप का लगे, लेकिन अगर इसे मूवी में चेंज किया जाता और एग्जीक्यूशन अच्छे तरीके से होता तो I think guys ये ट्रिलॉजी बहुत अच्छी साबित हो सकती थी। तो अगर आप मैन ऑफ स्टील मूवी की टोन को सपोर्ट कर रहे हो, उस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट कर रहे हो कि कॉमिक बुक से थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा डिफरेंट, लेकिन आप Matthew Vaughn की इस वाली पिच को हेट कर रहे हो कि नहीं ये क्या बना रहे हैं, सुपरमैन क्रिप्टॉन पे कैसे बड़ा होगा, ये स्क्रिप्ट अच्छी नहीं है, ये है वो है, तो अगर आप इसको हेट कर रहे हैं फिर तो गाइज ये सरासर हिपोक्रेसी कही जाएगी आपकी। हमेशा डायरेक्टर के विजन का रिस्पेक्ट करना चाहिए। जब आइडिया मूवी में चेंज किया जाता है तो एग्जीक्यूशन अच्छे से होता है, तो चीज़ अच्छी निकल के आती है। तो फिलहाल मुझे तो Matthew Vaughn का ये जो कॉन्सेप्ट था जो कैंसिल कर दिया गया, ये भी बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। मुझे जैक स्नाइडर का जो विजन था वो भी पसंद आया था ग्राउंडेड सुपरमैन का। लेकिन गाइस जो मेन बात है वो ये है कि जो पुरानी रिजीम थी, ये न्यूज़ जो निकल के आती है खास करके सुपरमैन से रिलेटेड की एक सुपरमैन की मूवी बनने वाली थी जो कैंसिल हो गई, या सुपरमैन रिटर्न का सीक्वल आने वाला था वो वार्नर ब्रदर ने कैंसिल कर दिया, या मैन ऑफ स्टील ने मन मुताबिक बॉक्स ऑफिस नहीं किया तो मैन ऑफ स्टील टू को कैंसिल कर दिया वार्नर ब्रदर्स ने। ये न्यूज़ेस जब निकल के आती हैं थोड़ा बहुत पुरानी रिजीम के लिए गुस्सा मेरा बढ़ता चला जाता है। यानी कि गाइज अगर आपको मन मुताबिक प्रॉफिट नहीं मिल रहा है तो एक और चांस देते ही नहीं थे ये लोग सुपरमैन के कैरेक्टर को। अब ये Matthew Vaughn का प्रोजेक्ट कैंसिल क्यों किया गया था गाइज, उसके पीछे रीज़न ये हो सकता है कि सुपरमैन रिटर्न्स जो मूवी थी उसने बॉक्स ऑफिस पे अंडर परफॉर्म किया था। मैं बोल रहा हूँ गाइज अंडर परफॉर्म किया था, वो एक बॉक्स ऑफिस फेलियर नहीं थी जो अक्सर लोग सोशल मीडिया पे लिखते रहते हैं सुपरमैन रिटर्न फ्लॉप थी फ्लॉप थी, ऐसा नहीं है। जिस टाइम सुपरमैन रिटर्न रिलीज हुई थी दो हज़ार दस के पहले जो होम मीडिया सेल्स हुआ करते थे डी वी डी और ब्लू रे, ये एक बहुत बड़ा हिस्सा होते थे रेवेन्यू का। तो इस मूवी ने प्रॉफिट जनरेट किया था वार्नर ब्रदर्स के लिए, लेकिन जितनी उम्मीद उनको थी उतना नहीं किया था। लेकिन फिर भी इसी रीज़न की वजह से जो पुरानी रिजीम थी उसने सुपरमैन रिटर्न के सीक्वल को कैंसिल कर दिया। लेकिन गाइज यहाँ पे आप एक अजीब बिहेवियर देखिए पुरानी रिजीम जो थी वार्नर ब्रदर्स की, उनका कि बैटमैन बिगिंस जो दो हज़ार पाँच में आई थी वो भी कोई बॉक्स ऑफिस सक्सेस बहुत बड़ी नहीं हुई थी, लेकिन उसकी जो होम मीडिया और डी वी डी सेल्स थी वो बहुत ज़्यादा थी, इस वजह से रेवेन्यू जनरेट किया था बैटमैन बिगिंस ने। तो उन्होंने बैटमैन के कैरेक्टर को सेकंड चांस दिया और Batman the Dark Knight movie बनी जिसने वन बिलियन डॉलर किया। तो क्या सुपरमैन रिटर्न्स का भी सीक्वल नहीं बनना चाहिए था? क्या सुपरमैन को भी एक चांस नहीं मिलनी चाहिए थी एक सोलो प्रोजेक्ट की? मिलनी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं वार्नर ब्रदर्स का उस वक्त दिमाग क्या चल रहा था। शायद वो पूरे तरीके से फोकस करना चाह रहे हो डार्क नाइट राइजेस पे, लेकिन फिर शायद वार्नर ब्रदर्स ने ये देखा कि डिज्नी अपना कनेक्टेड यूनिवर्स बना रहा है एम सी यू जो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो रहा है, इसलिए फिर उन्होंने, हम जानते हैं, काफ़ी ज़्यादा रश किया डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स को, और आज डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स की क्या हालत है वो हम सब जानते हैं। लेकिन यही मैं कहना चाह रहा था कि काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है कि एज अ सुपरमैन फ़ैन कभी भी पुरानी रिजीम ने सपोर्ट नहीं किया सुपरमैन को। यानी बोलते रहते हैं पुरानी रिजीम वाले जो एग्जीक्यूटिव थे वो ये बोलते रहते थे कि सुपरमैन बॉक्स ऑफिस पुल नहीं है, उसके पास ज़्यादा ज़्यादा बॉक्स ऑफिस पुल नहीं है, इसलिए सीक्वल या सोलो प्रोजेक्ट नहीं मिल रहा है उसको। तो भैया बॉक्स ऑफिस पुल तब आएगा जब आप उसको एक सोलो प्रोजेक्ट दोगे। सोलो सुपरमैन मूवी आप बनाते नहीं हो और बोलते हो कि बॉक्स ऑफिस पुल नहीं है, बॉक्स ऑफिस पुल नहीं उसके पास। बॉक्स ऑफिस पुल जब आएगा ना, जब जनरल ऑडियंस पसंद करेगी, जब जनरल ऑडियंस को मूवीज़ मिलेंगी। लेकिन आप जानते ही हैं कि सुपरमैन की मूवीज़ हमेशा सीक्वल या सोलो प्रोजेक्ट हमेशा कैंसिल होते रहे। बैटमैन को प्रोजेक्ट्स मिलते रहे, उसको तो खुद का एक अलग यूनिवर्स मिला हुआ है, लेकिन सुपरमैन के प्रोजेक्ट्स हमेशा कैंसिल होते रहे। और गाइस सरप्राइजिंग चीज़ या इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मैन ऑफ स्टील दो हज़ार तेरह में आई थी और अब दो हज़ार पच्चीस में जाके हमको सुपरमैन का सोलो प्रोजेक्ट मिल रहा है। यानी गाइस लगभग बारह साल बाद एक सोलो सुपरमैन प्रोजेक्ट हमको मिल रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगाइए पुरानी रिजीम को ज़ीरो कॉन्फिडेंस था सुपरमैन के कैरेक्टर में, यानी बिल्कुल भी उनको भरोसा ही नहीं था सुपरमैन के कैरेक्टर पे।
अब जो नया डीसी यूनिवर्स स्टार्ट हो रहा है गाइस, पर्सनली मैं ये चाहूँगा कि जस्टिस लीग मूवी जो आएगी फ्यूचर में, वो हम वैसे भी जानते हैं आएगी ही आएगी, लेकिन जस्टिस लीग से पहले एटलीस्ट दो सोलो प्रोजेक्ट आने ही चाहिए David Corenswet के सुपरमैन के, ताकि पब्लिक अच्छे तरीके से क्लार्क केंट के कैरेक्टर से और सुपरमैन के कैरेक्टर से वाकिफ़ हो जाए। Now coming back to the topic guys, ये जो Matthew Vaughn की जो पिच थी जो उन्होंने वार्नर ब्रदर्स को की थी, I think out of the box थोड़ी थिंकिंग आपको लग रही होगी ये, लेकिन अगर इसका एग्जीक्यूशन किया जाता तो बहुत अच्छा साबित हो सकता था। और as a Superman fan guys, मैं उम्मीद करूंगा फ्यूचर में मे भी कभी हमको सुपरमैन की एक ट्रिलॉजी मिले एल्सवर्ल्ड में, यानी ऐसी ट्रिलॉजी जो केवल और केवल सुपरमैन के कैरेक्टर पे फोकस करे, जैसे रॉबर्ट पैटिंसन के बैटमैन का यूनिवर्स है। अच्छा गाइज, आपके हिसाब से Matthew Vaughn की ये जो स्क्रिप्ट थी, ये जो पिच थी कि क्रिप्टॉन पे ही सुपरमैन बड़ा होता तब क्रिप्टॉन नष्ट होता और सुपरमैन जब एक एडल्ट बन चुका होता तब वो अर्थ पे आता, आपके हिसाब से क्या ये पिच लाइव एक्शन मूवीज में वर्क कर सकती थी? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और डीसी अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.